फ्रेंड, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। तो एक और इंटरेस्टिंग comparison वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। अलग अलग ब्रांड के दो पॉपुलर स्मार्टफोन, एक तरफ Samsung Galaxy M52 5G और दूसरी तरफ Realme का gt neo 3t 5g। अगर इन दोनों स्मार्टफोन की प्राइस की बात करी जाए तो Realme के gt neo 3t 5g को सत्ताईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस में एट जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ Samsung Galaxy M52 5g को छब्बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में एट जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। दोनों स्मार्टफोन में वन थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस देखने को मिल जाता है। तो अगर आप लोग भी थर्टी थाउजेंड रुपीज़ से कम के प्राइस में कोई नया स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो तो आज के इस comparison वीडियो को आप लोगों को पूरा जरूर देख के जाना चाहिए। तो बिना देरी करे चलिए वीडियो को हम शुरू। दोनों स्मार्टफोन के अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि एक स्मार्टफोन के लिए उसका प्रोसेसर काफी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। Realme के gt neo 3t 5g में Qualcomm Snapdragon 870 का एक फ्लैगशिप लेवल का परफॉर्मेंस वाला प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ Samsung Galaxy M52 5g में Qualcomm Snapdragon 778G का एक पावरफुल गेमिंग प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। वैसे तो परफॉर्मेंस के मामले में ये दोनों स्मार्टफोन काफी ज्यादा बेस्ट है, पर जब बात आती है कि इन दोनों स्मार्टफोन में से खासकर परफॉर्मेंस के मामले में कौन सा स्मार्टफोन आगे निकल जाता है, तो Realme का gt neo 3t 5g एक क्लियर विनर निकल के आता है, खासकर परफॉर्मेंस को लेकर। दोनों स्मार्टफोन के अगर GFX score यानी गेमिंग स्कोर की बात करी जाए तो Realme के gt neo 3t 5g को जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो 3700 के आसपास का निकल के आता है, जबकि Samsung Galaxy m52 5g का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो 3500 के आसपास का निकल के आता है। तो मतलब गेमिंग के मामले में आप लोगों को ज्यादा डिफरेंस दोनों स्मार्टफोन देखने को नहीं मिलेगा। पर इन दोनों स्मार्टफोन के अगर हीटिंग टेस्ट की बात करी जाए, जब इन दोनों स्मार्टफोन में 30 मिनट तक गेम को प्ले किया गया और तो हीटिंग परसेंटेज निकल के आता है वो आप लोगों को काफी ज्यादा डिफरेंट देखने को मिल जाता है इन दोनों स्मार्टफोन के हीटिंग परसेंटेज में, क्योंकि Realme के gt neo 3t 5g का जो हीटिंग परसेंटेज निकल के आता है वो थर्टी एट, थर्टी एट परसेंट निकल के आता है, जबकि Samsung Galaxy M52 5g का जो हीटिंग परसेंटेज निकल के आता है वो सिर्फ 3.8% निकल के आता है। तो आप लोगों को Realme के gt neo 3t 5g में हीटिंग प्रॉब्लम जरूर फेस करनी पड़ सकती है। स्मार्टफोन के अगर डिस्प्ले सेगमेंट की बात करी जाए तो Realme के gt neo 3t 5g में 6.62 इंच की full HD plus AMOLED display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जबकि Samsung Galaxy M52 5g में 6.7 इंच की सुपर एमोलेड प्लस डिस्प्ले देखने को मिल जाती है और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि डिस्प्ले वाइज देखा जाए तो आप लोगों को Samsung Galaxy M52 5g में काफी अच्छी क्वालिटी की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। फोन के अगर कैमरा सेगमेंट की बात करी जाए तो Samsung Galaxy M52 5g के बैक में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 64 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी के दो कैमरे 12 प्लस 5 मेगापिक्सल के मिल जाते हैं विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। वहीं सेल्फी के लिए 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, जो कि अंडर 25,000 रुपीज़ की प्राइस में फ्रंट और बैक दोनों में काफी अच्छा कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ Realme के GT Neo 3T 5G के बैक में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 64 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी के दो कैमरे 8 प्लस 2 मेगापिक्सल के मिल जाते हैं विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। और सेल्फी के लिए सिर्फ 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। ऑल ओवर अगर देखा जाए तो Samsung Galaxy M52 5G में आप लोगों को कैमरा सेटअप काफी अच्छा देखने को मिल जाता है। स्मार्टफोन की अगर स्टोरेज टाइप की बात करी जाए तो Realme के GT Neo 3T 5G में UFS 3.1 का स्टोरेज टाइप देखने को मिल जाता है, जबकि Samsung Galaxy M52 5G में UFS 2.1 का स्टोरेज टाइप देखने को मिल जाता है। वहीं इन दोनों स्मार्टफोन में एक बहुत बड़ी कमी देखने को मिल जाती है, क्योंकि Realme के GT Neo 3T 5G और Samsung Galaxy M52 5G इन दोनों स्मार्टफोन में 3.5 mm जैक का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता। बैटरी सेगमेंट का अगर बात करी जाए तो Realme के GT Neo 3T 5G में 5000 mAh की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है, 80 वाट का सुपर डार्ट चार्जिंग के साथ USB टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जबकि Samsung Galaxy M52 5G में भी 5000 mAh की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है, पर आप लोगों को सिर्फ 25 वाट का ही फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी फीचर के लिए Realme के GT Neo 3T 5G में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है, जबकि Samsung Galaxy M52 5G में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। तो बात करी जाए कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है, प्राइस में वन थाउजेंड रुपीज का डिफरेंस देखने को मिल जाता है। उस हिसाब से अगर देखा जाए तो Samsung Galaxy M52 5G में एक अच्छी क्वालिटी की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, कैमरा सेटअप भी थोड़ा सा अच्छा देखने को मिल जाता है, पर दूसरी तरफ Realme के GT Neo 3T 5G में एक पावरफुल गेमिंग प्रोसेसर देखने को मिल जाता है।